हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Rekha और Rekha the indian mom में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आई होप बिल्कुल अच्छे। फ्रेंड्स, आज हम आपके लेके आए हैं व्रत में खाने के लिए falahari recipe. ये हम साबूदाने से बनाएंगे। इसमें हमें sabudana को भिगोने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। बहुत ही आसानी से पाँच मिनट में आप falahari recipe बना के तैयार कर सकते हैं। फलाहारी sabudana recipe बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिए हैं एक कप साबूदाने। ये हमने भिगोए नहीं हैं, ना धोए हैं ना भिगोए हैं। सबसे पहले हम इनको कढ़ाई में डाल लेंगे। मीडियम लो फ्लेम पर हमें साबूदाने को अच्छी तरह से रोस्ट कर लेना है। कलर चेंज बिल्कुल भी नहीं करना है। साबूदाने को रोस्ट करते हुए लगभग हमें पाँच मिनट के आसपास हो गए हैं और साबूदाने की नमी जो है वो बिल्कुल निकल चुकी है। आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया से इनकी आवाज़ आ रही है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और साबूदाने को ठंडा होने देंगे। अब हमने यहाँ पे लिए हैं दो मीडियम साइज़ के आलू। ये आलू कच्चे हैं, हमने बॉईल नहीं किए हैं, धो के रखे हैं। सबसे पहले हम आलू को छील लेंगे। कच्चे आलू और साबूदाने से ये फलाहारी nashta बहुत ही टेस्टी बनता है। आप एक बार बनाएंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा, आप बार-बार इसी नाश्ते को बना के तैयार करेंगे। देखिए हमने आलू छील लिए हैं। अब हम आलू को अच्छी तरह से धो लेंगे और कट कर लेंगे। देखिए हमने आलू को कट कर लिया है और पानी में डाल दिया है ताकि आलू का कलर चेंज ना हो और आलू अच्छी तरीके से धुल जाए। अब हम आलू को निकाल के एक जार में डाल लेंगे। हमने लिया है एक ग्राइंडिंग जार और इसमें डाल दिए हैं हमने कट किए हुए आलू। हमने यहाँ पे दो हरी मिर्च ली हैं। हरी मिर्च भी हम आलू के साथ में कट कर देंगे। जितना आप स्पाइसी पसंद करते हैं उस हिसाब से आप यहाँ पे हरी मिर्च डाल सकते हैं। हमने दो हरी मिर्च भी कट कर दी है। अब हमने लिया है एक कप पानी। जितना हमने sabudana लिया था उसी हिसाब से हमने पानी लिया है। इसको हम जार में डाल देंगे और लिड लगा करके एक फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। देखिए कितना बढ़िया से हमने आलू का पेस्ट तैयार कर लिया है। आलू का पेस्ट तैयार करते समय हमने एक कप पानी डाला था। पानी ज़्यादा होने की वजह से मैंने आधा कप पानी निकाल के रख दिया है। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो हम पानी इसमें और ऐड कर लेंगे। अब हमने वापस से एक जार लिया है। रोस्ट किए हुए साबूदाने हम जार में डाल लेंगे।
जार पे लिड लगा देंगे और फाइन पाउडर तैयार कर लेंगे। साबूदाने का फाइन पाउडर तैयार हो गया है। हल्का सा दाना है, हल्का सा दाना अच्छा भी लगता है, इसलिए हमने एकदम बिल्कुल पाउडर की तरह बारीक नहीं किया है। बहुत आसान है साबूदाने का पाउडर बना के रखना। इस तरह से आप फटाफट बहुत सारी रेसिपीज़ बना सकते हैं। हमने जो आलू का पेस्ट बना के रखा है, इसमें हम साबूदाने के पाउडर को ऐड कर देंगे। अब हमने लिया है सेंधा नमक। ये व्रत में खाने वाला नमक है, टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक डाल देंगे। अगर आप बिना व्रत के इस रेसिपी को बना रहे हैं तो जो हम रूटीन में नॉर्मल नमक खाते हैं आप वो भी डाल सकते हैं। अब हमने ली है थोड़ी सी पिसी हुई काली मिर्च, काली मिर्च भी डाल देंगे। लिड लगा करके वापस से हम सभी चीज़ों को एक बार अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे और अगर ज़रूरत पड़ी तो जो हमने आलू वाला पानी अलग निकाल के रखा था इसको हम इसमें ऐड कर लेंगे। देखिए बहुत ही बढ़िया से कच्चे आलू और साबूदाने का पेस्ट तैयार हो गया है। इसको हम एक बाउल में निकाल लेंगे। हमने जो आधा कप पानी अलग निकाल के रखा था वो हमने सारा इसमें डाल दिया है। अगर ज़रूरत पड़े तो आप और डाल सकते हैं, पर हमने और नहीं डाला है। एक बार अच्छी तरह से पेस्ट को मिक्स कर लेंगे ताकि सारा एक सा हो जाए। हमने यहाँ पे धनिया पत्ती कट करके रखा है, धनिया पत्ती डाल देंगे। जो भी चीज़ आप व्रत में नहीं खाते हैं वो आप स्किप कर सकते हैं। हमने यहाँ पे मूंगफली का पाउडर बना के रखा है, हम तीन से चार चम्मच मूंगफली का पाउडर भी ऐड कर देंगे। मैंने यहाँ पे लगभग तीन चम्मच मूंगफली का पाउडर ऐड कर दिया है। सभी चीज़ों को एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और आप देख सकते हैं बैटर काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अभी हम इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे आधा कप पानी लिया है और आधे में से आधा डाल चुकी हूँ, क्योंकि sabudana है, sabudana फूलता बहुत अच्छा है। इस रेसिपी में पानी काफ़ी लग जाता है। देखिए कितना आसानी से falaharirecipes बनाने के लिए बैटर बिल्कुल रेडी हो चुका है। व्रत में आप जो भी ऑयल खाते हैं वो हम गर्म होने के लिए रख देंगे। मैं यहाँ पे रिफाइंड ऑयल गर्म होने के लिए रख रही हूँ। ऑयल गर्म हो चुका है, आइए थोड़ा सा बैटर डाल के चेक कर लेते हैं। अब हम फटाफट से साबूदाने के पकौड़े बना के तैयार कर लेंगे। देखिए कितनी आसान रेसिपी है।
देखिए कितने बढ़िया, कितने क्रिस्पी साबूदाने के पकौड़े बनके तैयार हुए हैं। जब भी आप साबूदाने के पकौड़े बनाएं तो एक चीज़ का ध्यान रखें कि बहुत सारे एक साथ कढ़ाई में नहीं डालें, क्योंकि sabudana है ये आपस में चिपक जाता है। आइए अब फटाफट से हम तैयार किए हुए साबूदाने के पकौड़ों को एक प्लेट में निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं कितने बढ़िया और कितने क्रिस्पी बनके तैयार हुए हैं। कितने बढ़िया साबूदाने के पकौड़े बनके तैयार हुए हैं, बहुत ही क्रिस्पी और कुरकुरे हैं। आपको एक बात और बताऊं, इस बैटर से आप इडली बना सकते हैं, अप्पे बना सकते हैं। आपको जो अच्छा लगे आप वो इस बैटर से तैयार कर सकते हैं। हमने पकौड़े बना के तैयार कर लिए हैं। देखिए कितने बढ़िया साबूदाने के पकौड़े बन के रेडी हुए हैं। एक चीज़ का आप ध्यान रखें, जब भी आप साबूदाने के पकौड़े बनाएं तो जो घोल है वो पतला नहीं होना चाहिए। अगर घोल पतला होगा तो जो साबूदाने के पकौड़े हैं वो बिखर जाएंगे, अच्छे नहीं बनेंगे। देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। आप इनको दही के साथ में या फलाहारी चटनी के साथ में एंजॉय करें, रेसिपी को ट्राई करें, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें। हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करें। Thank you, thank you so much. Have a nice day.